दो शब्द हमारी लाइफ की डिक्शनरी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, पहला सही, दूसरा गलत। दोनों के बीच में बैलेंस बना के रखने का नाम ही ज़िंदगी कहलाता है। लेकिन सोचो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे जब सही पूरी तरह गायब, सिर्फ गलत और ज़्यादा गलत में से किसी एक को चुनना आपकी मजबूरी बन जाए। Jalsa on Amazon Prime release हो चुकी है, जो एक दिमाग को हिलाने वाली थ्रिलर है, साथ में दिल पे भी कुछ अजीब से निशान छोड़ने वाली चोट मारने की ताकत रखती है। कहानी एक हिट एंड रन केस से जुड़ी हुई है, जिसमें एक अठारह साल की लड़की को रात के तीन बजे खुली सड़क पे एक तेज स्पीड में भागने वाली कार जोर से टक्कर मार के उड़ा देती है। लड़की का परिवार है काफी मामूली, पापा फिल्म इंडस्ट्री में नॉर्मल स्पॉट बॉय, तो माँ एक अमीर घर में खाना बनाने का काम करती हैं। बस यूं समझ लीजिए फ्यूचर के जितने बड़े बड़े सपने देखे हैं इस परिवार ने, उसका रास्ता बेचारी उसी लड़की से होकर गुजरता है जो अब खुद हॉस्पिटल के कमरे में जिंदगी मौत से लड़ाई लड़ रही है। अब मिलिए कहानी के सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर से, माया मेनन। मैडम को मीडिया की दुनिया की झांसी की रानी समझा जाता है, क्योंकि ये सही गलत के बीच में हमेशा सही का साथ देकर इंसाफ के लिए आवाज उठाने का काम करती हैं। लेकिन हमेशा दूसरों के लिए लड़ने वाली मसीहा इस बार खुद अपनी जिंदगी के सबसे कठिन एग्जाम में बुरी तरह फंस चुकी हैं। जब सही को आंख मूंद के इग्नोर मारना और गलत को अपना सीक्रेट बना के जीना इनकी मजबूरी बन चुका है, वरना एक गलती और सब कुछ बर्बाद। क्या दूसरों के लिए बनाए गए नियम कायदे ये खुद अपने ऊपर इस्तेमाल कर पाएंगी, या फिर इंसाफ की लड़ाई सिर्फ एक नाटक है दुनिया को बेवकूफ बनाने के लिए? वैसे ये लड़की आखिर रात को तीन बजे मुंबई की एक सुनसान रोड पे अकेले कर क्या रही थी? इस सवाल के सच से कभी पर्दा उठेगा या सब कुछ पुलिस की मेहरबानी और पैसों की ताकत के पीछे हमेशा के लिए गायब हो जाएगा? जवाब आपको खुद ढूंढना पड़ेगा दोस्त। देखो बॉस, jalsa कोई नॉर्मल बॉलीवुड फिल्म की तरह एंटरटेनमेंट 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 इन तीन शब्दों पे रिलाई नहीं करती। फिल्म की असली ताकत है इसकी कहानी, बदसूरत, डार्क और डरावनी कहानी। फिल्म की खासियत है कि ये हर टाइप की ऑडियंस को सेटिस्फाई कर सकती है। वो जो ज्यादा दिमाग लगा के लेयर बाय लेयर फिल्म के अंदर घुस के डिटेल्स ढूंढना पसंद करते हैं, साथ में दूसरे वो लोग जो सिर्फ बाहर बाहर से सस्पेंस, थ्रिल और मिस्ट्री का मजा लेना चाहते हैं बिना ज्यादा मेहनत किए। आप लोग भी खुश रहोगे। कमाल की बात ये कि फिल्म के अंदर आपको दो अलग अलग कहानियां सुनाने की कोशिश की गई है और दोनों के बीच में सिर्फ एक चीज कॉमन है जो इनको आपस में जोड़ती है। दोनों की लीड कैरेक्टर एक माँ है जो अपने बच्चे के लिए इंसान से शैतान बनने की स्पेशल पावर रखती है। लेकिन फिल्म की असली ताकत छुपी हुई है इसके क्लाइमेक्स में, लिटरली कमजोर दिल वालों के लिए बिल्कुल नहीं है। काफी शॉकिंग, डरावना और अनप्रिडिक्टेबल है। फिल्म कैसे खत्म होगी आपको जीरो परसेंट आइडिया नहीं है। बीच में कमाल का सरप्राइज ट्विस्ट भी देखने को मिलेगा, जिसके थ्रू फिल्म का नाम jalsa क्यों रखा गया वो आपको मजेदार तरीके से एक्सप्लेन किया जाएगा। ऐसा कैसे हो गया बस सोचते रह जाओगे आप। अभी देखो मैं ज्यादा कुछ बोल नहीं सकती वरना फिल्म का सस्पेंस थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा आप लोगों के लिए। ये उस टाइप की कहानी है जो सुनने में कम और खुद एक्सपीरियंस करने में ज्यादा मजा देती है। बाकी एक्टिंग में हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के दो बड़े बड़े नाम आपके सामने मौजूद हैं। Vidya Balan हमेशा की तरह हर सीन में आपको पकड़ के रखती हैं। ये जिस कैरेक्टर को प्ले करती हैं उसमें पूरी तरह घुस के उसको जिंदा करने का टैलेंट रखती हैं। वही सेम टू सेम इस बार भी हुआ है। लेकिन Vidya Balan को भी कोई ओवरशैडो कर सकता है, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था।
Shefali Shah ने ये मिशन इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर दिया है। मैडम ने लिटरली पूरी फिल्म को अपने नाम लिख दिया। इनको डायलॉग्स बोलने की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ इनकी आंखें ही काफी हैं स्क्रीन से बाहर बैठी पब्लिक के शरीर को चीरकर दिल पे हमला करने के लिए। तो यार मेरी तरफ से jalsa को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। एक तो काफी जबरदस्त कहानी विद गुड वर्सेस बैड नहीं, गुड एंड बैड को साथ में लेके चलने वाला आइडिया। दूसरा पूरे दो घंटे एक सेकंड भी नजर न हटने देने वाला तेज इंटरेस्टिंग स्क्रीन प्ले। तीसरा शेफाली प्लस विद्या दोनों की खतरनाक एक्टिंग जो एक नकली कहानी को भी असली बना के बाहर निकालती है। और चौथा फिल्म का पावरफुल डायरेक्शन जो एक मामूली कहानी को भी डरावने climax के साथ आपके दिल दिमाग दोनों को बांध के रखता है। बात करूं नेगेटिव्स की तो विद्या एंड शेफाली ये दोनों साथ में देखने को मिल गए, लेकिन विद्या वर्सेस शेफाली एक दूसरे के खिलाफ, ये वाला एंगल ज्यादा डिटेल में देखने को नहीं मिला, बहुत लेट हो जाता है वहां तक पहुंचते पहुंचते एंड काफी शॉर्ट भी, बहुत कम सीन्स हैं उस टाइप के। देखो दोस्त, बहुत कम मूवीज होती हैं जिनको मैं खुद अपना नाम लेके आपको दिखाने का रिस्क उठाती हूँ, लेकिन इस बार मेरी बात मान जाओ और jalsa को देख डालो, वादा है मेरा, पछताओगे नहीं। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.